रोहतास पुलिस ने उत्तर प्रदेश के अनपरा थाना क्षेत्र से फरार चल रहे पचास हजार के इनामी नक्सली शेख अख्तर को रोहतास पुलिस की विशेष टीम ने किया गिरफ्तार। नक्सली नौहट्टा थाना क्षेत्र के नौडिहा गाँव का रहने वाला है। ये रोहतास, औरंगाबाद और कैमूर की पहाड़ियों पर नक्सली घटनाओं का अंजाम लगातार दे रहा था। आइए जानते हैं इसके बारे में क्या कुछ कहा रोहतास एसपी आशीष भारती जी ने।
रोहतास जिला को नक्सल मुक्त बनाने के लिए लगातार कार्रवाई की जा रही है और इसी क्रम में रोहतास पुलिस के द्वारा सोनभद्र पुलिस के साथ समन्वय बनाते हुए आसूचना का आदान प्रदान करते हुए सोनभद्र के अनपारा से सोनभद्र पुलिस के सहयोग से एक कुख्यात नक्सली जिसका नाम मोहम्मद शेख अख्तर है जो कि नौडीहा का रहने वाला है तथा नौहट्टा थाना, जो कि नौहट्टा थाना क्षेत्र में है उसकी गिरफ्तारी की गई है। उसके ऊपर अभी तक नौहट्टा थाना क्षेत्र से ही चार मामले उस पर दर्ज हैं, जिसमें मर्डर का भी मामला है और साथ ही साथ पुलिस बल पर हमला का मामला है और विस्फोटक पदार्थों के माध्यम से विस्फोट करने का भी मामला उस पर दर्ज है। इस प्रकार से इस मामले में 20 वर्षों से फरार जो अपराधकर्मी है, जिसका नाम शेख अख्तर है, उसकी गिरफ्तारी की गई है। इसलिए फरार चल रहा था और इसमें पचास हज़ार रुपये का इनाम भी घोषित था और इसकी गिरफ्तारी जो एक विशेष टीम बनाई गई थी उसके द्वारा सोनभद्र में सोनभद्र पुलिस के सहयोग से इस किया गया है। यह मुख्य रूप से नक्सली घटना कारित करने में शामिल रहा था, पुलिस पर हमला करने, पुलिस के विरुद्ध आसूचना संकलन करने तथा लेवी वसूलने और कई अन्य नक्सली गतिविधियों में शामिल रहा था। इस पर अभी तक जो नौहट्टा थाना क्षेत्र में कांड संख्या बयालीस ऑब्लिक दो, तेरह ऑब्लिक तीन और पैंतीस ऑब्लिक तीन तथा सैंतीस ऑब्लिक तीन दर्ज हैं। इस प्रकार इस नक्सली की गिरफ्तारी से इस पूरे क्षेत्र में एक बेहतर माहौल बनेगा और नक्सल नक्सलियों को नक्सल मुक्त रोहतास बनाने में यहाँ पे इससे काफ़ी सहायता मिलेगी।